नमस्कार, आप देख रहे हैं CHHOTANAGPUR LIVE का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं हूं दशरथ प्रधान और आज हमारे साथ baby mahato जी जुड़ रही हैं। baby mahato जी का एक वीडियो सोशल मीडिया पे खूब चर्चा में था और है भी। चर्चा का विषय इसलिए है क्योंकि जो समाज में एक जो कुरीति है, जो dahej pratha को लेकर हर कोई बात करता है, लेकिन अमल बहुत कम लोग करते हैं। बहुत कोई जागरूक करने की कोशिश करते हैं और उसी में भी आप भी जागरूक कर रही हैं समाज के लिए। और लेकिन कहीं ना कहीं दो तरफा इसके ऊपर बातें सामने आती है। एक तरफ जो दहेज लेने वाले वो उनका अलग सा स्टेटमेंट रहता है, उनका अपना पक्ष रहता है कि हम दहेज क्यों ना लें, मेरा बेटा को हम पढ़ाए हैं लिखाए हैं और आज सरकारी नौकरी दिलवाए हैं। और एक तरह से कहा जाता है कि यदि दहेज नहीं देना है तो जो दुल्हन है, जो ससुर जी हैं उनके होने वाले, वो क्यों सरकारी नौकरी, सरकारी दामाद ढूंढते हैं। तो इसीलिए जो है हमें उस तरह से समाज में ढल गए हैं कि हमें दहेज देते हैं और हम दहेज लेते हैं। और इस पर आप भी अपना तर्क रखते हैं, क्या कुछ इसको लेकर कहेंगे? और आगे आप इस पर जो है समाज की जो ये कुरीति है, जो ये बहुत बड़ी कुरीति है जिसमें बहुत सारी जो लड़कियां हैं वो अपने माता-पिता जो नहीं कर पाते हैं, जो पैसा दे नहीं पाते हैं, तो उसके वजह से दहेज नहीं दे पाते हैं, उसके वजह से जो है वो अपना परिवार जीवन यापन सही से बसा नहीं पाते हैं। और मतलब बहुत सारे प्रॉब्लम इसको समाज में देखा जाए तो एक बहुत बड़ा एक प्रॉब्लम है dahej pratha को लेकर। इसको लेकर आपका आगे क्या सोच रहे हैं, क्या कर रहे हैं और इसमें क्या जो तमाम लोग अपना अपना पक्ष रखते हैं उस पक्षों पर आप क्या कहेंगे?
जोहार, आपके चैनल के माध्यम से सभी को जोहार। देखिए, जैसे आप बोले कि बहुत लोग कहते हैं कि हम पढ़ाएं, सरकारी नौकरी कराए हैं, या तो फिर लड़के भी कहते हैं कि हम सरकारी नौकरी किए हैं, पढ़े हैं तो हम दहेज लेंगे ही, कहते हैं, हाँ खर्चा किए हैं।
हम्म, खर्चा किए हैं।
तो मेरा मानना है कि जो लड़का पढ़े पढ़ा है, लिखा है और नौकरी कर रहा है, सरकारी नौकरी, या फिर जिनके जो लोग पेरेंट्स हैं अपना बच्चा को पढ़ाएं, सरकारी नौकरी करवाएं, पढ़ाएं, पढ़ा के लिखा के, तो उनसे बस एक सवाल है, क्या उनका बेटा जो सरकारी नौकरी कर रहा है वो कर किसके लिए रहा है?
हम्म,
अपना परिवार के लिए ही कर रहा है, अपना माता पिता को देखने के लिए, अपना परिवार का वृद्धि के लिए, अपना परिवार को अच्छा है किए देने के लिए, और जो शादी करके सुधार के लिए, आर्थिक सुधार के लिए कर रहा है।
हम्म, सुधार के लिए, समाज आर्थिक सुधार के लिए।
वो जिस लड़की से शादी कर रहा है, जिस लड़की को शादी करके ला रहा है, उसका परिवार के लिए तो नहीं कर रहा है। तो फिर क्यों बोला जाता है कि हम सरकारी नौकरी करें तो दहेज लेंगे ही?
हम्म,
और जो लड़की शादी करके आएगी इसका घर, तो वो लड़की आएगी तो इसका घर में वो महारानी बना के तो नहीं रखेंगे, काम काज घर का करेंगे तो घर घर का काम काज उनको करना पड़ेगा सारा चीज़। लड़की के ये से वंश भी आगे बढ़ेगा, तो फिर वो पैसा दे करके क्यों आएगी? उनका जो लड़की का पिता होता है वो अपना बेटी देते हैं, जो कि जिस बेटी को लोग नज़र डालता है तो उसको मतलब उसके साथ लड़ जाते हैं, लेकिन वो बेटी को आपके ओर सौंप रहे हैं, लेकिन आप फिर ऊपर से पैसा भी मांगते हैं।
हम्म, हम्म,
उल्टा तो सोचना चाहिए, समझना चाहिए कि भाई वो अपना हीरा जैसे एक बेटी दे रहा है हमें, तो फिर हम दहेज क्यों लेंगे? ये सोचना चाहिए और ये विचार सबके मन में आना चाहिए।
हम्म।
और जैसे कि बहुत लोग कहते हैं कि सरकारी दामाद खोजता है, तो जब बेटी को शादी कराता है, हाँ ये हकीकत बात है, ये सही बात है, खोजता है सब कोई, लेकिन जो लोग कहते हैं वो भी तो अपना बेटी के लिए खोजते हैं।
हम्म।
जब आप अपना बेटी के लिए खोजे हो और आपका बेटा उस काबिल है नहीं, सरकारी नौकरी आपका बेटा कर नहीं रहा है, तो आपका बेटी के लिए जब लड़की खोजने जा रहे हो तो, तो फिर ये वाला बात आपको टर्न कैसे लगता है?
हम्म।
आपको क्यों बुरा लगता है? नहीं लगना चाहिए भाई, क्योंकि वो भी तो खोजते हैं अपना बेटी के लिए।
हम्म।
बहुत लोग ऐसे होते हैं, अपना बेटा क्यों ना एक छपरी रहे, अवंग मतलब लप, लप क्या बोलते हैं उसको, आवारा, आवारा लफंगा क्या क्या बोला जाता है, क्यों ना अपना बेटा खुद का बेटा वैसे रहे, लेकिन उसको दामाद तो सरकारी नौकरी वाला ही चाहिए होता है।
हम्म। लफुआ हाँ। हम्म।
फिर उस टाइम अपना बेटी के लिए खुद खोजते हैं और जब उसका बेटा जाएगा तो भाई किसी और का बेटी के लिए भी तो अब उसका बाप वही खोजेगा। उस टाइम बोलता है हमारा बेटा का शादी नहीं हो रहा है, लड़की वाले सरकारी नौकरी खोज रहे हैं। भाई आप भी खोजे थे कभी, तब तब तो आज तेरा बेटा के यहाँ भी खोज रहा है।
हम्म।
तो ये चीज़ हम लोगों को सबको एक एक को सबको सुधारना पड़ेगा, सबको समझना पड़ेगा, तब ये चीज़ होगा, नहीं तो नहीं होगा।
ये कुरीति हटेगा कैसे? क्योंकि हम आप हम आपको बताएं कि जो सच्चाई है, जो सच्चाई हम देखें ग्राउंड लेवल पर बात करें तो सरकारी नौकरी के लिए लड़के तैयारी करने के लिए दो इच्छा लेके दो एम लेके जाते हैं कि सरकारी नौकरी आगे होती है तो हमें मोटा दहेज मिलेगा और एक अच्छी लड़की मिलेगी। ये सोच हर किसी के अंदर पनप चुका है। और जिस तरह बात करें कुछ राज्यों में, जिस राज्य में सबसे ज़्यादा प्रचलन है, Bihar, uttar pradesh, नॉर्थ के जगहों में और jharkhand में भी कहीं कहीं हैं, तो ये जो है ये सोच लेकर बच्चे भी जाते हैं और एक तरह से मोटिवेशन के तौर पर इसको लेकर तैयारी करते हैं।
देखिए हमारा jharkhand में, पूरा jharkhand में नहीं है, जैसे हमारा क्षेत्र हुआ, हमारा क्षेत्र में नहीं है, हमारा क्षेत्र में दहेज नहीं लगता है। हमारा यहाँ तो अगर आप बोलोगे ना खुशी से बेटियों को दिया जाता है सामान वगैरह, कुछ पैसा वैसा नहीं, ठीक है।
हम्म।
तो अगर आप बोलोगे ना कि हमको सामान भी नहीं चाहिए, लेकिन किसी का बेटी अगर देखने में थोड़ा ठीक ठाक है, थोड़ा पढ़ी लिखी है ना, तो उसका पिताजी तो कॉलर उठा के चलते हैं। कॉलर उठा के ऐसे चलते हैं ना कि नहीं मेरा बेटी को अपना मन मर्जी से है ना, यहाँ शादी नहीं कराएंगे, वहाँ नहीं कराएंगे, ऐसे चलता है हमारा यहाँ। हमारा यहाँ दहेज नहीं चलता, बिल्कुल भी नहीं।
तो स्टूडेंट्स के दिमाग से कैसे हटाया जाए ये जो उनके अंदर में चलता है?
और उन लोग को यही चीज़ मैं हमेशा कहती हूँ कि जो पढ़े लिखे हैं, पहले ज़माने के लोग नहीं समझते थे, लेकिन अभी जो पढ़ लिख रहे हैं उनको ये चीज़ समझना चाहिए। और देखिए पढ़ क्यों हम लोग पढ़ क्यों रहे हैं, क्योंकि समाज को सुधारना चाहते हैं, जो गलत चीज़ें हैं ये चीज़ को हम लोग सुधारना चाहते हैं, इसलिए हम लोग पढ़ रहे हैं। तो इसमें सबको सोचना चाहिए, जो पढ़ रहे हैं अपना माइंड से, अपना दिमाग से ये विचार को हटा देना चाहिए कि हम पढ़ेंगे लिखेंगे नौकरी करेंगे और अच्छा खासा रकम लेके हम शादी करेंगे, ये दिमाग हटाना चाहिए। अरे आपको एक हीरा जैसे बेटी दे रहे हैं तो बेटी को अपना घर से क्या आप अगर मान लीजिए उन लड़कों को आप पढ़िए लिखिए नौकरी कीजिए और लड़की का पिता कहेंगे कि नहीं हम आपको दस लाख बीस लाख पैसा देंगे, पच्चीस लाख जितना हो, और आप मेरा घर में रहिए, रहिए आप मेरा घर में और आप नौकरी कर रहे हैं, आपका नौकरी का पैसा आप मेरे को ही दीजिए, क्या वो करेंगे? नहीं करेंगे। वो बोलेंगे हम मेहनत से पढ़े हैं, हम नौकरी कर रहे हैं, हम क्यों जाएँगे और क्यों देंगे? तो उस तरह से वो भी अपना बेटी को, जैसे कोई अपना बेटा को जिस तरह से पालता है ना, बेटी को भी वैसे ही पालता है। जब अपना आप, आप अपना एक बेटा को नहीं भेज सकते किसी और का घर, नहीं रख सकते हैं, नहीं कमा के खिला सकता है उन लोग को, तो फिर एक बेटी को किस बेसिक पे आप बेटी को लाते हैं और लाने के बाद पैसा भी मांगते हैं, क्योंकि वो, वो भी तो किसी का बच्चा है, वो भी तो जाती है आपका घर। और इस दहेज को लेकर के ना, और बहुत कोई कहता है ना कि सरकारी नौकरी खोजता है ये वो, अरे तो फिर आप एक चीज़ बताइए, जो सरकारी नौकरी नहीं करता क्या वो कुंवारा है? पूरा भारत में हमारा, पूरा jharkhand में जो भी राज्य में हो, कोई भी हो, कहीं भी हो, क्या जो सरकारी नौकरी नहीं करता है क्या वो कुंवारा है? क्या वो शादी नहीं कर रहा है? क्या वो शादीशुदा नहीं है? है। तो फिर क्यों बोला जाता है इस चीज़ को कि सरकारी नौकरी वाले को ही दिया जाता है? ये गलत बात है, ये एक गलत मानसिकता बैठाया हुआ है सबको दिमाग में। ये मानसिकता, ये विचार हटाना चाहिए मन से।
बहुत सारे लड़के ऐसे हैं जो नहीं चाहते हैं कि हम दहेज लें, लेकिन कहीं ना कहीं उनके जो माता पिता हैं वो प्रेशर डालते हैं कि नहीं हम तो इतना दहेज के लिए सोचे थे, हम तो दहेज लेंगे। उनको क्या कहेंगे, वो क्या करे बच्चे?
वो समझाएं अपना पेरेंट्स को, क्योंकि ये दहेज जो है ना, बहुत कोई बड़े-बड़े घर के जो होते हैं वो अपना बेटी को दे देते हैं, उनके पास रहता है पैसा, हम अपना बेटी को दे रहे हैं इतना। लेकिन जो मिडिल क्लास परिवार के होते हैं, गरीब परिवार के होते हैं, उनके पास नहीं होते हैं इतने पैसे। तो क्या होता है ना, कभी-कभी उनके जो बेटियां होती ससुराल में बहुत उन्हें तड़पाया तड़पाया जाता है, उन्हें जलील किया जाता है, उन्हें पीटा जाता है। कभी-कभी तो ऐसा पेपर ऊपर में बहुत देखे कि उन्हें जान से मार भी दिया जाता है।
हाँ, बहुत बहुत सारे केस ऐसे होते हैं जो हमारे नेशनल क्राइम ब्यूरो है वो कई बार ऐसे रिपोर्ट सामने आती हैं जिसमें dahej pratha को लेकर जो है मर्डर्स बहुत ज़्यादा संख्या में हमारे यहाँ पे देखने को मिलता है भारत में।
हाँ।
दहेज नहीं दिया जाता तो जला देते हैं ज़िंदा, और डिमांड करते शादी के बाद कुछ और डिमांड चलते रहती हैं, पैसा का लालच हो गया, तो उसको लेकर ये बहुत बड़ा एक संघर्ष है।
बिल्कुल।
हमको लगता है कि आप एक लड़की हैं और इस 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 जो समाज की ये कुरीति को लेकर आगे यदि आप समाज में कोई एक बहुत अच्छा बदलाव कर सकती हैं तो उससे बड़ा हमें लगता है कुछ चीज़ नहीं हुआ। क्योंकि जिस तरह कई सारे हमारे प्रथा थे, जैसे कि विडो रीमैरिज का हुआ, चाइल्ड marriage का हुआ, वो सारे धीरे धीरे हट गया है, लेकिन ये चिपका हुआ है कहीं ना कहीं, इसलिए चिपका हुआ है। क्या लगता है आपको क्यों चिपका हुआ है?
क्योंकि देखिए, अगर आप पैसा का लालच है और कुछ नहीं, और एक प्रकार से तो ये, हाँ, और एक प्रकार से तो ये बिना मेहनत का संपत्ति और एक संपत्ति चाहिए होता है, और एक होता है ना कि एक प्रकार से तो जो अपने आप को बड़े आदमी समझते हैं और पैसा मांगते हैं ना, एक प्रकार से ये भीख होता है, भीख मांग रहे हैं।
पैसा का लालच कह सकते हैं। हाँ, बिना मेहनत का संपत्ति। हम्म।
जब हीरा जैसे बेटी दे रहे, अब दहेज में मांग रहे हैं तो वो तो भीख ही हुआ ना।
हम्म हम्म।
इतना तो सब में ये होना चाहिए। जब कोई कहता है हम नौकरी कर रहे हैं, हम पढ़ लिख के बड़े हैं, मेरा कोई पिता कोई पेरेंट्स कहते हैं मेरा बेटा को हम पढ़ाएं लिखाएं हैं, तो अरे तो अपना बेटा को उस काबिल बनाओ ना, ऐसे बनाओ अपना बेटा को, और उनका मेंटेलिटी, उनका दिमाग में ये बैठाओ कि बेटा आप पढ़ो लिखो, आप काबिल बनो, आपको किसी और से पैसा लेने का ज़रूरत नहीं है।
बहुत बहुत बार ऐसे देखें कि कई आईएएस इंटरव्यू में ये सवाल जो रहता है इसको लेकर वहाँ पे पॉजिटिव जवाब मिलता है कि नहीं हम दहेज के ख़िलाफ़ हैं, लेकिन वही लोग दहेज बाद में लेते हैं। उनके भी ऐसे भी न्यूज़ छापते हैं कि नहीं देखिए वही फिर शादी में दहेज के सपोर्ट में आ गए।
देखिए, ये चीज़ तो होता ही है, हो ही रहा है और इसका मैं आवाज़ उठा रही हूँ और अभी मेरे साथ साथ ऐसे बहुत कोई ऐसा है जो कि इसके इसके ख़िलाफ़ अभी आवाज़ उठा रही है dahej pratha के ख़िलाफ़। और जिस तरह से बोलते हैं कि हाँ इसके लिए हम लोग काम करेंगे, dahej pratha के लिए हम लोग ये करेंगे, वो करेंगे, करते हैं। लेकिन अब सरकारी दस्तावेज़ पे जाके देखिएगा, उसका डॉक्यूमेंट फ़ाइल वगैरह देखिएगा कि सब कुछ ये सब आपको अवेलेबल मिलेगा। आपको डॉक्यूमेंट में मिल जाएगा, दस्तावेज़ में मिल जाएगा कि हाँ मतलब दहेज नहीं लिया जाता है, ये सब सरकार बैन कर चुका है, बाल विवाह ये सब आपको मिलेगा, लेकिन आपको सब पेपर में मिलेगा।
हम्म हम्म
जब आप ज़मीनी स्तर पे आके देखिएगा, गांव-गांव में आके देखिएगा, तो वही बाल विवाह होता है, हमारे गाँव में होता है।
हम्म हम्म
हमसे छोटी छोटी लड़कियाँ का लड़कियों का शादी हो चुका है, बच्चे हैं, पता है अब मायका आती है बच्चे लेकर कर के आती है।
हम्म हम्म
तो बाल विवाह अभी भी हो ही रहा है और dahej pratha भी हो ही रहा है। फिर गरीबी हमारा जैसे जैसे गरीबी था पहले वैसे ही गरीबी अभी भी है ही। वो सब सर अगर पेपर में देखिएगा, जैसे मान लीजिए कि एसडीएम का ऑफिस जाइए, डीएम का ऑफिस जाइए, वहाँ आपको हाँ कानून बन चुके हैं, वहाँ आपको ऑफिस में आपको पेपर में सब कुछ मिलेगा।
कानून बन चुके हैं लेकिन
पेपर के हिसाब से देखिएगा ना तो आपको लगेगा कि सब अरे सब तो अवेलेबल है, कुछ नहीं ज़रूरत है, अभी कुछ नहीं चाहिए। लेकिन ग्राउंड पे आप आके अगर देखिएगा ना तो कुछ भी नहीं है, पेपर में जो लिखा है उसका पूरा उल्टा है।
समाज में बदलाव के लिए हम लोग जैसे समाज में, आप जैसे समाज से निकल के सामने आ रही है, उस तरह की उठना पड़ेगा लोगों को और जागरूक करना पड़ेगा समाज लेवल पर, ज़मीनी लेवल पर, नहीं तो किताबों में रह जाएगा और हमारे देश जो है जिस तरह चल रही है उस तरह जो है चलते जाएगी और आगे जो है कुछ बदलने जाने वाला नहीं है और हमारा देश जो है आगे कहीं तो अग्रसर नहीं होगा, ये सब कुरीतियाँ यदि चलते रही तो। आ, तो आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा इसको लेकर, dahej pratha को लेकर।